हाल ही में Iran के सुप्रीम लीडर ने सऊदी अरब से रिश्ते सुधारने की इच्छा जताई थी। कुछ ऐसे ही संकेत क्राउन प्रिंस सलमान की ओर से भी सामने आए थे। इब्राहिम रईसी की मौत के बाद राष्ट्रपति पद संभालने वाले कार्यवाहक राष्ट्रपति मोहम्मद मोखबर ने भी पहली विदेश कॉल, विदेशी कॉल जो की वो क्राउन प्रिंस सलमान से की बातचीत और उनको Iran आने का न्योता भी दिया। लेकिन दोनों देशों में संबंध बेहतर होने से पहले ही टकराव देखने को मिल रहा है। हज यात्रा को कवर करने गए छह ईरानी मीडिया कर्मियों को सऊदी सरकार ने हिरासत में, डिटेन में लेने के बाद देश से निकाल दिया। हज के दौरान पूरी दुनिया से कई मीडिया हाउस कवरेज के लिए अपने रिपोर्टर्स को सऊदी अरब भेजते हैं। सऊदी सरकार की गाइडलाइंस जो हैं उसके मुताबिक मक्का और मदीना दोनों ही शहरों में कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी की जो अनुमति है वो नहीं है, इजाज़त नहीं है। सऊदी की ओर से हिरासत में लेने की वजह नहीं बताई गई है, लेकिन खबरों के मुताबिक ये ग्रुप ईरानी प्रोपेगेंडा फैलाने के शक में डिटेन किया गया, इन्हें हिरासत में लिया गया। Iran वापसी के बाद Islamic Republic of Iran Broadcasting IRIB के चीफ जेबली ने खुद तेहरान एयरपोर्ट पर ग्रुप का स्वागत किया और ये पुष्टि की कि सऊदी अधिकारियों के हस्तक्षेप के बाद इन छह सदस्यों को Iran वापस भेजा गया है, जो राहत रही। इसके बाद Iran अधिकारियों ने ये कहा कि हमें सऊदी अरब से उनके अधिकारियों के इस कदम की उम्मीद बिल्कुल नहीं थी। ये सभी सदस्य हज के लिए पहुंचे थे, लेकिन सऊदी को इनकी एक्टिविटी पर शक था और शायद इसीलिए बिना हज किए इन लोगों को वापस भेज दिया गया।